पिछले एक वीडियो में हमने देख रखा है कि अगर मैं एक स्ट्रेट वायर लूं और उसमें करंट को भेजूं तो फिर उसके अराउंड Magnetic field जनरेट होने वाली है कॉन्सेंट्रिक सर्कल्स में। अब इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि Magnetic field लाइंस कैसी दिखेंगी अगर मैं एक सर्कुलर लूप ऑफ वायर लूं और उसमें करंट को भेजूं। तो आओ यही देखते हैं एक एक्सपेरिमेंट की मदद से। अब इसके लिए मुझे चाहिए होगा आयरन फाइलिंग्स, आयरन के बुरादे, और उसे मैं छिड़कने वाला हूं इस सर्कुलर लूप के ऊपर। अब इसी को करने के लिए मेरे पास एक वीडियो है। देखो यहाँ पे तुम्हें दिख रहा होगा कॉपर वायर जो कि एक सर्कुलर लूप के फॉर्म में मुड़ा हुआ है और ये पास कर रहा है एक ग्लास स्लैब के थ्रू जिसके अंदर हैं कुछ आयरन फाइलिंग्स। अब जब मैं करंट को पास करूंगा इस लूप के थ्रू तो फिर इस लूप के अराउंड एक Magnetic field जनरेट होने वाली है और ये जो आयरन फाइलिंग्स है ना, ये खुद को इस फील्ड के अकॉर्डिंगली अरेंज कर लेने वाले हैं और हमें फिर पैटर्न दिख जाने वाला है। तो आओ इसी को करते हैं। तो मैं यहाँ पे कनेक्शन को पूरा कर देता हूँ। अब जैसे ही मैं स्विच को ऑन करूंगा इसके थ्रू करंट फ्लो करने लगेगी और हमें एक पैटर्न दिखने वाला है आयरन फाइलिंग्स का। देखो ये कितना ब्यूटीफुल पैटर्न हमें दिख रहा है। अगर तुम ध्यान दो तो यहाँ वायर के पास में तुम्हें Magnetic field लाइंस ये एक सर्कल में अरेंज करती हुई दिखेंगी और जैसे जैसे तुम दूर जाओगे वैसे वैसे ये सर्कल ये बड़ा होते जाएगा, हमें एक बिगर कर्व मिलेगी, एक बिग और एक फ्लैट कर्व इनफैक्ट। और जब तुम सेंटर में पहुंच जाओगे तो तुम्हें ये ऑलमोस्ट स्ट्रेट लाइन की तरह दिखने वाली है। तो आओ इस वीडियो में देखते हैं कि हमें Magnetic field लाइंस ये ऐसी क्यों दिख रही हैं। वैसे अगर मैं तुम्हें अंदर की बात बताऊं ना तो तुमने इस पैटर्न को देख रखा है पहले ही। तो ये हो गई कॉपर की एक सर्कुलर लूप। वैसे तुम्हें ये थोड़ा ओवल दिख रहा होगा क्योंकि मैंने इसे एक एंगल पे बना रखा है, वैसे ये है सर्कुलर ही। अब इसके थ्रू करंट फ्लो कर रही है कुछ ऐसे, यहाँ पे करंट बाहर से जाएगी और फिर यहाँ पे बोर्ड के अंदर और फिर पीछे से ऐसे आएगी और फिर यहाँ पे बोर्ड के बाहर, बाहर से ऐसे रिपीट। बिल्कुल ही ऐसे करंट यहाँ भी फ्लो कर रही है। करंट बाहर से कुछ ऐसे जा रही है, फिर बोर्ड के अंदर और फिर पीछे से ऐसे आएगी और फिर बोर्ड के बाहर। अब हमें यह पता लगाना है कि सर्कुलर लूप के अराउंड Magnetic field ये कैसी होने वाली है हर जगह पे। यहाँ पे करंट फ्लो कर रही है ना, तो उसके कारण Magnetic field होने वाली है। अब देखो पिछले एक वीडियो में हमने देख रखा है कि अगर एक स्ट्रेट वायर हो जिसके थ्रू की करंट फ्लो कर रहा हो तो फिर उसके अराउंड Magnetic field की डायरेक्शन का पता लगाने के लिए हम राइट हैंड थंब रूल का इस्तेमाल करते हैं। और ये कुछ ऐसा होता है कि तुम राइट हैंड से इमेजिन करो कि तुम उस वायर को पकड़ रहे हो और कुछ ऐसे कि तुम्हारा थंब करंट की डायरेक्शन में पॉइंट कर रहा है। फिर जिस डायरेक्शन में तुम्हारी फोर फिंगर्स मुड़ेंगी ना, वही हो जाने वाली है magnetic field around the straight current carrying conductor. अब देखो यहां पे तो यार हमारे पास जो कॉइल है ये सर्कुलर इन शेप है, ये तो स्ट्रेट वायर है नहीं। तो फिर क्या यहां पे हम राइट हैंड थंब रूल का इस्तेमाल कर सकते हैं? अगर नहीं तो फिर हम कैसे पता लगाने वाले हैं कि Magnetic field की डायरेक्शन हर जगह पे क्या होगी?
तो इसके लिए भी हम राइट हैंड थंब रूल का ही इस्तेमाल करने वाले हैं। देखो, मैं क्या करूँगा कि सर्कल के एक छोटे से सेक्शन पे, एक छोटे से हिस्से पे फोकस करने वाला हूँ। तो देखो, अगर हम एक छोटा सा हिस्सा लें सर्कल का तो ये एक ऑलमोस्ट स्ट्रेट लाइन ही दिखने वाला है। और फिर यहाँ पे हम राइट हैंड थंब रूल का इस्तेमाल करके ये पता लगा लेंगे कि इसके अराउंड Magnetic field कैसी दिखने वाली है। अब ऐसे ही करते करते मैं हर एक सेक्शन के लिए राइट हैंड थंब रूल का इस्तेमाल करूँगा और फिर मैं पूरे सर्कल की Magnetic field का पता लगा लूँगा। तो अब यही करते हैं, एक एग्जाम्पल लेते हैं। मान लो कि इस छोटे से सेक्शन की Magnetic field ये हमें पता लगानी है। तो देखो, मैं इस छोटे से सेक्शन को अपने राइट हैंड से पकड़ लेने वाला हूँ और कुछ ऐसे कि मेरी राइट हैंड की थंब ये करंट के डायरेक्शन में पॉइंट करे। तो यार इस छोटे से सेक्शन के लिए करंट की डायरेक्शन ये कहाँ पे होने वाली है? तो देखो, यहाँ पे करंट ये राइट डायरेक्शन में जा रहा है कुछ ऐसे। तो जब यहाँ पहुंचेगा तो करंट ये अंदर की तरफ जाने वाला है कुछ ऐसे। तो यानी कि मेरी थंब ये भी स्क्रीन के अंदर की तरफ पॉइंट करनी चाहिए। मैं तुम्हें ऐसे दिखाने, दिखा देता हूँ, ये कुछ ऐसे पॉइंट करने वाली है। देखो यहाँ पे तुम्हें मेरी थंब तो नहीं दिख रही होगी क्योंकि मेरी थंब ये छुपी हुई है, ये अंदर की तरफ पॉइंट कर रही है ना। तो देखो अब मेरी ये जो चारों उंगलियाँ हैं ये जिस डायरेक्शन में मुड़ी हुई है ना, यही होने वाली है Magnetic field की डायरेक्शन, इस छोटे सेक्शन की Magnetic field की डायरेक्शन। तो ये, ये क्लॉकवाइज डायरेक्शन में है, यानी कि इस छोटे सेक्शन के लिए Magnetic field ये क्लॉकवाइज डायरेक्शन में रन कर रही है कुछ ऐसे। अब सिमिलरली आओ एक और सेक्शन के लिए पता लगाते हैं, इस वाले सेक्शन को ले लेते हैं। देखो यहाँ पे करंट ये अंदर से बाहर की तरफ आ रही है, बाहर की तरफ, यानी कि मैं इस सेक्शन को अपने राइट हैंड से कुछ ऐसे पकड़ूँगा कि मेरी थंब ये बाहर की तरफ पॉइंट करे। मैंने इसे बना के रखा हुआ है कुछ ऐसे, ये देखो। अब मेरी जो फोर फिंगर्स की डायरेक्शन है ना, ये मुझे बता देगी magnetic field around this section की डायरेक्शन। तो यहाँ पे मेरी फोर फिंगर्स ये एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में मुड़ रही है, तो यानी कि इस केस में इस, uh, सेक्शन के लिए Magnetic field ये एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में जाना चाहिए कुछ ऐसे। यहाँ देखो Magnetic field लाइंस ये एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में जा रही हैं। तो वैसे ही अगर मुझे पूरे सर्कुलर लूप के लिए Magnetic field की डायरेक्शन का पता लगाना है तो मैं हर सेक्शन पे जाके ये सेम चीज को रिपीट करने वाला हूँ राइट हैंड थंब रूल को। लेकिन यार इसमें तो बड़ा टाइम लगने वाला है। तो देखो इसी को जल्दी से करने के लिए मेरे पास एक शॉर्टकट है। अगर तुम यहाँ पे ध्यान दो तो तुम्हें दिख रहा होगा कि लूप के अंदर Magnetic field ये ऊपर की तरफ पॉइंट कर रही है, ऊपर की तरफ, और लूप के बाहर Magnetic field ये नीचे की तरफ पॉइंट कर रही है। देखो सिमिलरली यहाँ पे भी अगर तुम ध्यान दो तो लूप के अंदर Magnetic field ये ऊपर की तरफ पॉइंट कर रही है और लूप के बाहर Magnetic field ये नीचे की तरफ पॉइंट कर रही है। तो यानी कि मैं इस सर्कल में किसी भी सेक्शन को लूँ और वहाँ पे राइट हैंड थंब रूल को लगाऊँ तो Magnetic field इस लूप के अंदर हमेशा ऊपर की तरफ पॉइंट करेगी और बाहर ये नीचे की तरफ पॉइंट करेगी। अब अगर तुम्हें यकीन नहीं आ रहा है तो आओ दो और सेक्शन पे मैं राइट हैंड थंब रूल को लगा के तुम्हें दिखा देता हूँ।
ये मैंने पहले से ही बना रखा है, कुछ ऐसे। तो मैंने राइट हैंड थंब रूल को लगा दिया है इस सेक्शन पे और इस सेक्शन पे। देखो यहाँ पे हमारी थंब ये करंट के डायरेक्शन में पॉइंट कर रही है। सिमिलरली यहाँ पे भी हमारी थंब ये करंट के डायरेक्शन में पॉइंट कर रही है। फिर मेरी फोर फिंगर्स ये मुझे Magnetic field की डायरेक्शन को बता देगी, यहाँ पे और यहाँ पे। तो देखो यहाँ पे अगर तुम ध्यान दो तो Magnetic field ये लूप के अंदर ये ऊपर की तरफ पॉइंट कर रही है और फिर लूप के बाहर ये नीचे की तरफ पॉइंट कर रही है। सिमिलरली यहाँ पे लूप के अंदर Magnetic field ये ऊपर की तरफ पॉइंट कर रही है और फिर बाहर में नीचे की तरफ। तो अब तुम्हें यकीन हो गया होगा कि इस पूरे सर्कुलर लूप में हर जगह Magnetic field ये लूप के अंदर ऊपर की तरफ पॉइंट करेगी और लूप के बाहर ये नीचे की तरफ पॉइंट करने वाली है। और एक और इंपॉर्टेंट चीज, तुम्हें याद होगा कि Magnetic field लाइंस ये हमेशा एक क्लोज लूप फॉर्म करती हैं। ऐसा कभी नहीं होगा कि Magnetic field लाइंस ये एक पॉइंट से स्टार्ट करेंगी और कहीं और जाके एंड करने वाली है। नहीं, ये हमेशा एक क्लोज लूप फॉर्म करती हैं। तो इसकी मदद से मैं ये कह सकता हूं कि हर जगह पे Magnetic field लाइंस ये अंदर में ये ऊपर की तरफ पॉइंट करेंगी और फिर बाहर आके ये बेंड करेंगी नीचे की तरफ और फिर ये क्लोज लूप को फॉर्म करने वाली है। कहीं पे भी, यहाँ भी क्लोज लूप, यहाँ पे भी क्लोज लूप, यहाँ पे भी ऐसे क्लोज लूप। क्या तुम इसे इमेजिन कर पा रहे हो? और मैं तुम्हें इसे ड्रॉ करके दिखाता हूँ। इन दो एक्स्ट्रा हैंड्स को छुपा देते हैं। हाँ, और हमारी Magnetic field लाइंस ये फाइनली ऐसे दिखने वाली है। देखो हर जगह पे ये अंदर में ऊपर की तरफ पॉइंट कर रही है, ऊपर की तरफ, और फिर ये बाहर जाके ये लूप को क्लोज कर रही है, नीचे आ रही है और फिर ये लूप को क्लोज कर रही है हर जगह। और ये पैटर्न बिल्कुल ही हमारे एक्सपेरिमेंट की तरह दिख रहा है। ये देखो यहाँ पे भी क्लोज लूप हो रहा है। अब आओ एक आखिरी चीज, क्या तुमने इस फील्ड लाइन के पैटर्न को पहले कहीं और देख रखा है? आओ मैं तुम्हें इमेज को थोड़ा जूम आउट करके दिखाता हूं। तो ये मैंने इसे हटा दिया और अगर हम दूर से देखें तो ये कुछ ऐसी लगने वाली है। तो एक सर्कुलर करंट कैरिंग लूप, इसकी Magnetic field कुछ ऐसी दिखती है। तो सवाल ये कि क्या तुमने इस पैटर्न को कहीं और देख रखा है? तो हाँ, हमने इसी पैटर्न को देखा है, ऐसी कुछ सिमिलर पैटर्न को देखा है एक बार मैग्नेट के लिए। एक बार मैग्नेट की जो Magnetic field लाइंस है ये भी close loop, close circular loop बनाती हैं और सिमिलरली यहाँ पे भी हमें एक क्लोज सर्कुलर लूप मिल रही है Magnetic field लाइंस की। हाँ, एक अंतर ये है कि यहाँ पे फील्ड लाइंस ये थोड़ी सी पिचकी हुई हैं, लेकिन यहाँ पे फील्ड लाइंस ये थोड़ी ज़्यादा गोल मटोल हैं। लेकिन देखो, अगर मैं इस बार मैग्नेट को छोटा कर दूं या फिर एक छोटा सा बार मैग्नेट लूं तो इसकी फील्ड लाइंस ये भी बिल्कुल गोल मटोल हमारे इस फील्ड लाइन की तरह दिखने वाली हैं। तो यानी कि एक सर्कुलर करंट कैरिंग लूप, इसकी Magnetic field लाइंस ये रिजेंबल करती हैं एक छोटे से बार मैग्नेट की फील्ड लाइंस को। अब एक बार मैग्नेट में फील्ड लाइंस ये नॉर्थ से साउथ पोल की तरफ जाते हैं, मैग्नेट के बाहर नॉर्थ से साउथ। और अगर तुम कॉइल पे आओ तो कॉइल में फील्ड लाइंस ये ऊपर से नीचे की तरफ जा रहे हैं, कॉइल के बाहर में ऊपर से नीचे। तो अगर मैं इन दोनों को कंपेयर करूं तो मैं कह सकता हूं कि ये इस कॉइल के ऊपर वाला हिस्सा ये नॉर्थ पोल को रिजेंबल कर रहा है और इस कॉइल का नीचे वाला हिस्सा ये साउथ पोल को रिजेंबल कर रहा है। वैसे यहाँ पे असल में तो पोल्स है नहीं, तुम इसे टच वगैरह नहीं कर सकते हो, लेकिन हाँ, अगर मैं इस कॉइल को इस मैग्नेट से कंपेयर करूँ ना, तो हम कह सकते हैं कि ये ऊपर में नॉर्थ है और नीचे में साउथ है। तो यानी कि अगर हम एक सर्कुलर कॉइल लें और उसमें करंट कुछ ऐसे जाए कि बाहर से राइट और अंदर से लेफ्ट, तो यानी कि इस केस में Magnetic field लाइंस ये कुछ ऐसे निकलने वाली है और इनका पता तुम राइट हैंड थंब रूल के इस्तेमाल से कर सकते हो। और फिर इस केस में ऊपर वाला हिस्सा ये नॉर्थ पोल को रिजेंबल करेगा और नीचे वाला हिस्सा साउथ पोल को। अब अगर तुम ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे ना तो इस पूरी चीज़ को तुमको केवल 10 सेकंड के अंदर ही पता लगा सकते हो और इसे याद करने की ज़रूरत है नहीं। लेकिन किन्हीं किन्हीं किताबों में इसे याद करने का तरीका भी दिया हुआ होगा, कुछ ऐसे। अगर तुम एक कॉइल को ऊपर से देखो और उसमें करंट कुछ ऐसे एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में जाए, तो इसे मान लेना कि ये वाली साइड नॉर्थ पोल को रिजेंबल कर रही है। और अगर तुम्हारी कॉइल में करंट ऊपर से देखने पे कुछ क्लॉकवाइज डायरेक्शन में जाए तो ये वाली साइड साउथ पोल को रिजेंबल करने वाली है। लेकिन यार ये तो बड़ी आसान चीज़ है ना, इसे तो हम आ, आसानी से समझ के निकाल सकते हैं, तो फिर याद करने की क्या ज़रूरत है। याद करने के लिए वैसे भी हमारे पास बहुत सारी चीज़ें हैं, history, सिविक्स, ज्योग्राफी और मैथ्स के डेरिवेशन वगैरह वगैरह, है ना। तो सिंपल चीज़ों को क्यों याद किया जाए। तो इस वीडियो में हमने ये देखा कि एक करंट कैरिंग सर्कुलर लूप इसके अराउंड Magnetic field कैसी होती है। इसे हमने पता लगाया राइट हैंड थंब रूल के इस्तेमाल से, और हमने ये भी देखा कि कैसे इसकी Magnetic field एक छोटे से बार मैग्नेट के सिमिलर होती है।